हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम जो चैप्टर की आपकी रीडिंग जो कंप्लीट नहीं है उसे पूरा करेंगे या फिर जितना भी होगा I mean उसे उतने उसे हम करेंगे। फर्स्ट मैं आपको बता देती हूँ कि मैंने जब पहले जो आपका चैप्टर पढ़ा रहे थे तो उसमें क्या था, ये find in circle six animals को बताना था आपको। तो हमने इसमें से थ्री या फोर तो शायद रिकॉग्नाइज कर लिए थे। उसके बाद आप देखते हैं कि और कौन कौन से हैं जो हमें नहीं ढूंढे थे। एक तो मंकी नहीं पता था हमें, तो इसमें मंकी कर लेंगे। और दूसरा हमारा एक और है mouse, M O U S E mouse, ठीक है। और आपका सी ओ डब्ल्यू काऊ, और आपके ये तो हो ही गए थे आपके एंट, रैबिट, और और कौन कौन से एक थ्री हो चुके थे, एक और था कौन सा था उसमें ध्यान से देखेंगे हमने उस दिन कौन कौन से किए थे। और एक और बन जाएगा हमारा रैट था या फिर डॉग, डी ये वाला देखो इधर से डॉग, ठीक है। ये आपके कितने हो चुके हैं, सिक्स हो चुके हैं। आप भी ने ऐसे ही सर्किल कर लेंगे। ओके डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है अब हमारा जो चैप्टर जो है हम उसकी रीडिंग कर रहे थे और उसमें आपके कहाँ तक हो गया था ये, animals can also be classified into the following four categories according to the food they eat. जानवर जो होते हैं वो क्या करते हैं, उनकी अलग अलग कैटेगरी होती हैं। फर्स्ट है हमारा हर्बीवोर्स जो होते हैं, यानी कि जो घास खाने वाले होते हैं। These animal eat grass and other plants. ये जानवर जो होते हैं वो घास खाते हैं या फिर अन्य पौधों को खाते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कि काऊ है, डियर है, गोट है, एलिफेंट है, ये हमारे कौन से जानवर होते हैं, हर्बीवोर्स होते हैं। और कार्निवर्स कौन से होते हैं, these animal eat the flesh of other animal. जो दूसरे जानवरों का मांस खाते हैं वो हम उन्हें क्या बोलते हैं, कार्निवर्स बोलते हैं, यानी कि मांसाहारी जो बोलते हैं। They depend on other animal for their food. ये अपने भोजन के लिए दूसरे जानवरों पर निर्भर होते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि शेर है, टाइगर है, चीता है, यानी कि ये सब क्या है, कॉर्निवर्स हैं, मांसाहारी जानवर हैं। थर्ड है हमारा ओमनिवर्स जो होते हैं वो पौधों को भी खाते हैं और <clears throat> मांस को भी खाते हैं, तो वो कौन से जानवर होते हैं, ओमनिवर्स होते हैं, सर्वाहारी जिन्हें बोलते हैं। These animal eat both plant and animal. जो जानवरों और पौधों दोनों को खाते हैं। फॉर एग्जाम्पल बियर है, क्रो है, रैट है, कॉकरोच है, ये सब क्या होते हैं, मतलब कि दोनों चीज़ खा सकते हैं ये, जानवरों को भी और प्लांट्स को भी। नेक्स्ट है स्केवेंजर्स जो होते हैं, these animal eat the flesh of dead animal. वो जानवर जो मर्द जानवरों को मतलब खाते हैं, मर्द शरीर को खाते हैं, जानवरों की डेड बॉडी को खाते हैं। फॉर एग्जाम्पल वुल्चर और हाइना जो होते हैं वो क्या है, स्केवेंजर्स होते हैं। नेक्स्ट है हमारा टाइम टू आंसर में आपको बताना है classify the following animal as herbivore, carnivore and and omnivore. आपको बताने हैं कि कौन से इसमें हर्बीवर्स हैं, कौन से कॉर्निवर्स हैं और कौन से ओमनिवर्स हैं। अब आप देखिए इसमें काऊ क्या है, हर्बीवर्स में आएगा। मंकी क्या है, से वो मंकी क्या खाता है, पेड़ पौधे फल फ्रूट आदि खाता है, तो इसलिए ये किसमें आ जाएगा आपका। चित्ता जो है वो किसमें आएगा, कॉर्निवर में। कॉकरोच जो है वो किसमें आएगा, ओमनिवर में। टाइगर जो है किसमें आएगा, कॉर्निवर यानी कि मांसाहारी। फोक्स जो होती है वो क्या होती है आपकी, मांसाहारी होती है। और बियर जो होते हैं वो ओमनिवर होते हैं। सिप जो है वो क्या है हमारी हर्बीवर्स में आएगी। डॉग जो होता है वो भी ओमनिवर में आएगा और कैट भी है वो भी ओमनिवर में आएगी। और डियर जो होते हैं हमारे वो हमारे किसमें आ जाएँगे, हर्बीवर्स में आएँगे। ओके डियर स्टूडेंट्स, यानी कि अब आपको इसमें से अलग अलग देख के बताना है। क्या बताना है कि हर्बीवर्स कौन से होते हैं जो केवल प्लांट्स को, पौधों को, हरी सब्जियों को, फ्रूट्स को, यानी कि पौधों से उत्पन्न होने वाली चीज़ों को खाते हैं, वो कौन होते हैं, हर्बीवर्स, शाकाहारी जिन्हें हम बोलते हैं। और कॉर्निवर्स कौन होते हैं, जो मांस खाते हैं केवल, उन्हें हम क्या कहते हैं, मांसाहारी कहते हैं। ओमनिवर्स कौन से होते हैं, जो मांस और प्लांट्स दोनों को खाते हैं, यानी कि एनिमल्स को भी और प्लांट्स को भी दोनों को खाते हैं, वो क्या होते हैं, ओमनिवर्स होते हैं। ओके डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है हमारा होम्स ऑफ एनिमल्स, यानी कि जानवरों के जो घर होते हैं वो भी अलग अलग होते हैं। एनिमल आर फाउंड एवरीवेयर, जानवर जो होते हैं वो सब जगह पाए जाते हैं। Some of them live on land, कुछ तो भूमि पर रहते हैं। सम लिव इन वाटर, कुछ पानी में रहते हैं। And some fly in the air, कुछ हवा में उड़ते हैं। ओके डियर स्टूडेंट्स, आप देखते हैं कि चिड़ियाएँ जितनी भी आसपास आपके उड़ने वाले पक्षी जो होते हैं वो पेड़ों पर रहते हैं या अलग किसी उसमें घोंसला बनाकर रहते हैं। और जानवरों के जितने भी कुछ भूमि पर रहते हैं, कुछ पानी में रहते हैं, सबके अलग अलग रहने का एक मेथड है। फर्स्ट हम देखते हैं monkey live in a tree, जैसे कि एक बंदर जो होता है वो कहाँ रहता है, एक पेड़ पर रहता है। नेक्स्ट है हमारा a lion live in a den, और जो आपका शेर जो होता है वो कहाँ पर रहते हैं, गुफा में रहते हैं। देखो सामने ही इनकी जो जैसे लॉयन दिया गया है तो उसके सामने ही आपसे क्या दिया गया है, उसकी गुफा का डायग्राम दिया गया है, उसमें बैठा हुआ भी दिखाया गया है। ये आप देख के पता कर सकते हैं कि किस चीज़ की पिक्चर है। नेक्स्ट है हमारा एक बर्ड जो होती है, एक चिड़िया जो होती है, make a nest to live in, एक चिड़िया एक घोंसला बनाती है अपने रहने के लिए। नेक्स्ट है हमारा एक हनी बीज होती है जो किस में रहती है, हाइव में रहती है, यानी कि मधुमक्खी एक छत्ता बनाती है और उस छत्ते पर ही रहती है। नेक्स्ट है हमारा a dog lives in a kennel, एक जो कुत्ता जो होता है वो, वो एक कुत्ता घर में रहता है, यानी कि कैनल में रहता है। नेक्स्ट है हमारा a horse live in a stable, और घोड़े जो होते हैं वो स्टेबल में रहते हैं, अस्तबल जिसे बोलते हैं।
Cow and buffaloes are kept in a shed. और काऊ और बुफेलो जो होती हैं वो एक शेड में, इनकी जहाँ पर गाय और भैंसों को हम वो करते हैं, मतलब बांधते हैं, वहीं पर ये उसे शेड बोलते हैं, काउ शेड, बुफेलो शेड, ये वहाँ पर रहती हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं कि टाइम टू आंसर आपको दिया गया है, इसमें आपको क्या करना है, मैच करने हैं। अब आपको बताना है कि कौन कहाँ पर रहता है। होम्स के नेम दिए गए हैं और जानवरों के नेम दिए गए हैं। काऊ जो होती है वो कहाँ पर रहती है, अभी आपसे बताया था शेड, ठीक है। डॉग कहाँ रहता है, कैनल। नेक्स्ट है हमारा हनी बी जो है, हनी बी कहाँ रहती है, ही हाइव में कि मधुमक्खी का छत्ता होता है उसमें। लायन जो होता है कहाँ रहता है, डेन में। और मंकी जो होते हैं वो कहाँ रहते हैं, पेड़ पर। ओके डियर स्टूडेंट्स, अब हम देखते हैं कि मैच करेंगे इसे। मैच करने के आप इसमें मैंने मैच किया है तो आपको कैसे राइट करना है, काऊ के सामने क्या राइट करेंगे आप, shed. Okay dear students, next है डॉग के सामने क्या राइट करेंगे, कैनल। थर्ड है हनी बी के सामने हम क्या राइट करेंगे, हाइव। और फोर्थ लायन जो है, लायन के सामने हम क्या राइट करेंगे, डेन। और मंकी के सामने हम क्या राइट करेंगे, ट्री। ओके डियर स्टूडेंट्स, तब तक आपको क्या करना है, जितने भी मैंने इसमें बुक में जो बीच में आपके क्वेश्चंस जो हैं उनको आ, कराया है तो आप उसे रफ नोटबुक में या फिर अपनी बुक में ही फिल करेंगे। अब देखिए आपके मैच द फॉलोइंग जो हैं ये कंप्लीट हुए और ये जो आपके जो होम्स दिए हुए हैं, जानवरों के नेम दिए हुए हैं और होम्स दिए हुए हैं, उनको भी आप इनके सामने राइट करेंगे, जिससे कि आपको सबकी पहचान हो जाएगी कि कौन सा जानवर किस में रहता है। ओके डियर स्टूडेंट्स, अब तक जितना चैप्टर हुआ है उसकी आप बुक रीडिंग करेंगे और ट्रांसलेशन करेंगे और उसके बाद जो आपकी मैंने बीच में जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं उन्हें आप रफ नोटबुक या फिर अपनी बुक में फिल कर सकते हैं। जैसे कि आपकी मैच द फॉलोइंग है तो आप इन्हें किसमें करेंगे, नोटबुक में करेंगे। और कैसे करने हैं, मैच ना करके आप सामने राइट करेंगे। जैसे कि काऊ के सामने अभी मैंने बताया था सेड, डॉग के सामने क्या बताया था कैनल, और हनी बीज जो होते हैं हाइव, लायन के सामने डेन और मंकी के सामने क्या ट्री। ओके जी स्टूडेंट्स, अब आप ये अपना वर्क कंप्लीट करिए और इसकी बुक बुक जो है मतलब रीडिंग जो है उसे भी आप करेंगे कंप्लीट। और अभी तक मैंने जो भी कराया है, देखिए क्लासीफाई वाले जो हैं ये भी आप अपनी रफ नोटबुक में कर सकते हैं या फिर बुक में फिल कर सकते हैं। क्या करना है आपको, हर्बीवर्स, कार्निवर्स और ओमनीवर्स जो होते हैं, यानी कि शाकाहारी, मांसाहारी और सर्वाहारी जो जानवर होते हैं उनको अलग अलग छांट कर राइट करना है। तो आप इसे अपनी नोटबुक में या फिर बुक में ही फिल कर सकते हैं। Okay dear students, thanks.